रात को बजीज का ब्रीडिंग बॉक्स काफी तेज इल रहा था जब खोल के देखा तो मैं हैरान हो गया कैचर की गोली में पानी किसने बरा था कलम नीले जिन के बतावे रास्ते में चले गए थे जहां पर हमें कैचर बेहुश मिला मैंने किस दरा कैचर को जगे से उठाया और फिर मैंने पूचा कि इस सब किसने किया तुमारे साथ और उसने कुछ नहीं बोला और अपने आप चलने लगा तब ही मैंने एक चीज देखा कि कैचर की जौकी में पिंकी बलून लटका हुआ था और कैचर की कच्छवा चाल हो गई थी कैचर हमें ज़ाडियों मिला इतना फुर्तिले कैचर के साथ उस सफेज साया ने ऐसा क्या किया कैचर को तो मैंने उसके हवेली पर छोड़ दिया इतने सारे बर्ड में से किसने किया होगा या फिर किसी और जीव ने किया था कोई भी बर्ड लवर अपने बर्ड को हाम नहीं पहुँचाता है भी आप मेरा क्या पूरे बर्ड हाउस के बर्ड का ख्याल रखते हो इस जो भी बोलते हो ने बोलने दो ना आप क्यों परिशान होते हो बर्ट के साथ हम एक्ट्स पूरी साफधानी के साथ करते हैं उस नेवले के मरने के बाद तो सब कुछ बर्ट के साथ सही चल रहा था पर बच्चे को किसने बॉक्स के अंदर खाया